Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another video. So हम आज डिस्कस करने वाले हैं about income from house property के बारे में। Income from house property एक ऐसा चैप्टर है जिसमें पूरा का पूरा फॉर्मेट का खेल है। अगर आपका फॉर्मेट क्लियर होगा तो आपको सॉल्व करने में कोई भी प्रॉब्लम्स जो है वो नहीं होगी। तो हमने लास्ट सेशन में सैलरी के कुछ यूनिवर्सिटी के क्वेश्चन सॉल्व किए थे। तो अगर आप पहली बार चैनल पे आए हो तो वो वीडियोस आप चैनल पे जाके देख कर सकते हैं। और अगर आपको ये सब अच्छा लगता है, ये वीडियोस आपको लगते हैं कि आपको फ़ायदेमंद है, तो अपने फ्रेंड्स में इसको ज़रूर आप शेयर कर सकते हैं। तो आज के सेशन में हम हाउस प्रॉपर्टी के यूनिवर्सिटी में पूछे गए क्वेश्चंस को सॉल्व करने वाले हैं। तो यूनिवर्सिटी के क्वेश्चंस में क्या-क्या एक्सपेक्टेशंस यूनिवर्सिटी के होते हैं वो पहले चीज़ें देखते हैं। देखो, सबसे पहले अगर हम हाउस प्रॉपर्टी की बात करें तो मैं आपको कुछ बेसिक चीज़ें बताना चाहता हूँ कि हाउस प्रॉपर्टी में सबसे पहला जो होता है वो होता है let out property. That means हमने जो प्रॉपर्टी है किसी और को रेंट पे दिया है। एंड सेकंड जो होता है that is self occupied property. इसका मतलब हमने प्रॉपर्टी खुद के रेसिडेंस पर्पस के लिए यूज़ किया है। अगर हम एलओपी की बात करें तो एलओपी में हमको ग्रॉस एनुअल वैल्यू कैलकुलेट करना होता है। और ग्रॉस एनुअल वैल्यू हम कैसे कैलकुलेट करते हैं? म्युनिसिपल वैल्यू, फेयर रेंट और एक्चुअल रेंट, ये तीनों वैल्यूज़ को हम कंपेयर करते हैं। इन तीनों वैल्यूज़ से हम हायर वैल्यू को लेते हैं, that is our gross annual value. इसमें से हम म्युनिसिपल टैक्स पेड को माइनस करते हैं। अब म्युनिसिपल टैक्स पेड काफ़ी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। इसमें आपको एक चीज़ याद रखनी है, म्युनिसिपल टैक्स पेड अगर आपको क्वेश्चन में दोनों दिया रहेगा, owner as well as tenant, तो हम सिर्फ ओनर का ही कंसिडर करेंगे, हम टेनेंट का बिल्कुल भी कंसिडर नहीं करेंगे, दैट विल बी इग्नोर्ड। फिर हमारा जो आंसर मिलेगा that will be net annual value which is called as N A V. N A V में से हम, ए, दो डिडक्शन को माइनस करेंगे, वो डिडक्शन रहेगा अंडर सेक्शन 24 का। इसमें से सबसे पहला जो डिडक्शन है वो है standard deduction, that will be 30% of N A V. तो स्टैंडर्ड डिडक्शन आपको कैलकुलेट करना है 30% ऑफ एन ए वी। एंड जो दूसरा डिडक्शन है वो आपका होगा interest on borrowed funds. And interest on borrowed fund और स्टैंडर्ड डिडक्शन जब आप माइनस कर देंगे तब आपको जो फाइनल आंसर मिल जाएगा that will be income from L O P. ये आपका फाइनल आंसर मिलेगा। This is the format. I hope कि आपको फॉर्मेट तो पहले से क्लियर होगा। अगर हम एसओपी की बात करें तो एसओपी दो लाइन का फॉर्मेट है, जीएवी और एनएवी हमारा एसओपी में नील रहता है। उसके बाद अगर हम बात करें तो इसमें आएगा deduction, deduction under section 24 and this will be only single deduction they are going to get interest on borrowed funds. तो इनको सिर्फ इंटरेस्ट ऑन बोरोड फंड्स का ही डिडक्शन मिलेगा। अभी इसमें आपको एक चीज़ याद रखनी है, एक डेट याद रखना है, 1 अप्रैल 1999।
तो आपके क्वेश्चन में ना कभी-कभी आपको डेट दिया रहता है कि लोन हमने 99 के पहले लिया या 99 के बाद लिया। अगर लोन 99 के पहले अगर आपने लिया है तो आपका मैक्सिमम डिडक्शन का अमाउंट 30,000 होगा, और लोन अगर आपने 1999 के बाद लिया है तो आपका मैक्सिमम डिडक्शन का अमाउंट 2 लाख होगा। और एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि सेल्फ ऑक्यूपाइड प्रॉपर्टी जो है एसओपी, इसमें आपको हमेशा नेगेटिव आंसर ही मिलने वाला है और आपको फिर हाउस प्रॉपर्टी ढूंढना है। तो हाउस प्रॉपर्टी हम कैसे ढूंढेंगे? हम एलओपी में से एसओपी को क्या करेंगे, माइनस करेंगे, तो हमें जो आंसर मिलेगा that will be income from house property. तो this is the format. I hope this format is clear to everyone. आपने काफ़ी सारे क्वेश्चंस ऑलरेडी किए होंगे। तो अब हम देखते हैं यूनिवर्सिटी में कैसा क्वेश्चन पूछा गया था। तो देखो, mister Ranjit is a physically disabled 55%। तो ये इधर से आपको तुरंत क्लियर होना चाहिए, ये है आपका एटीयू का डिडक्शन और ये 80% से कम डिसेबल्ड है, मतलब आपका डिडक्शन का अमाउंट कितना रहेगा, 75,000। तो ये 80 के सारे सेक्शंस का भी एक वीडियो आपको चैनल पे मिल जाएगा, तो वो भी आप डिटेल में जाके देख सकते हैं। तो एटीयू में क्या क्या कहा है हमको, अगर 80% से ज़्यादा डिसेबल्ड रहा तो 1,25,000 और 80% से कम डिसेबल्ड रहा तो 75,000। फिलहाल यहाँ पे 55% है, इसीलिए यहाँ पे, अ, 75,000 आएगा। देखो अभी हाउस 1 एलओपी है, हाउस 2 एसओपी है, सब वैल्यूज आपको दे दिए हैं यहाँ पे, municipal value, fair rent, actual rent, municipal taxes paid और इंटरेस्ट ऑन होम लोन भी दिया है। और देखो यहाँ पे ईयर दे दिया है, ईयर है 2020, तो 2020 मतलब 1999 के बाद का ईयर। इसका मतलब मैक्सिमम लिमिट आपका कितना होना चाहिए, मैक्सिमम लिमिट 2 लाख होना चाहिए। लेकिन इधर एसओपी में कितना अमाउंट है, 38, तो हम लोग तो 38 ही लिखेंगे, विच एवर इज लेस का कंसेप्ट है, ठीक है। एक अदर इन्फॉर्मेशन है हमारे पास, interest on accrued on NSC, ये आपका अदर सोर्सेस में आएगा, तो ये हम लोग अदर सोर्सेस भी सॉल्व करने वाले हैं। और ये एक ऐसा पॉइंट है जो आपको डिडक्शन चैप्टर सिक्स ए में भी ध्यान रखना है, तो ये एटी सी में भी आएगा। तो अभी सॉल्व करने का तरीका बहुत सिंपल है, हमारा टाइम बचे इसलिए मैंने लिख, लिख दिया है ऑलरेडी। तो देखो हमको कैसे सॉल्व करना है। हमको सॉल्व करने के लिए सबसे पहले देखो हमको सबसे पहले क्या करना है, हमको सबसे पहले हमको एलओपी सॉल्व करना है। तो एलओपी में मैंने आपके साथ डिस्कस किया, सबसे पहले हमको सॉल्व करना है ग्रॉस एनुअल वैल्यू, ठीक है। ग्रॉस एनुअल वैल्यू हम लोग कैसा सॉल्व करते हैं, तो हमें तीन कंसेप्ट लेने हैं, म्युनिसिपल वैल्यू, फेयर रेंट और एक्चुअल रेंट। तो ये म्युनिसिपल वैल्यू, फेयर रेंट और एक्चुअल रेंट में से जो भी हायर वैल्यू रहेगा, whichever will be higher among this three, that will be consider as your gross annual value. तो हमने म्युनिसिपल वैल्यू देखो यहाँ पे टू लाख ट्वेंटी फाइव है, फेयर रेंट टू लाख फोर्टी फाइव है और एक्चुअल रेंट थ्री लैक्स है। तो यही हमको लिखना है यहाँ पे, म्युनिसिपल वैल्यू, फेयर रेंट और एक्चुअल रेंट, इन तीनों में से बड़ा वाला वैल्यू कौन सा है, थ्री लैक्स है। तो ये हमने आंसर सेकंड कॉलम में लिख दिया and that is our gross annual value. ये जो आंसर मिला है this is our G A V, gross annual value. तो ग्रॉस एनुअल वैल्यू मिलने के बाद हमको म्युनिसिपल टैक्सेस पेड माइनस करने, और मैंने आपको कहा था कि म्युनिसिपल टैक्सेस में हमको ओनर का ही म्युनिसिपल टैक्सेस पेड लेना है, टेनेंट का अगर म्युनिसिपल टैक्सेस रहेगा तो वो हमें नहीं लेना है। तो देखते हैं क्वेश्चन में, देखो अगर आप क्वेश्चन में देखोगे तो यहाँ पे म्युनिसिपल टैक्सेस में सिर्फ, अ, थर्टी थाउजेंड दिया है, ओनर टेनेंट नहीं दिया है, तो हम उसको डायरेक्ट कंसिडर करेंगे एज एन ओनर, ठीक है, ओनर ही लेंगे हम लोग। चलो आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे अगर देखें तो आपका थर्टी थाउजेंड का वैल्यू डायरेक्ट आ चुका है और थर्टी थाउजेंड को अगर हम माइनस करेंगे थ्री लाख में से तो we will be getting a value of two lakh seventy thousand and this two lakh seventy thousand को हम क्या नाम देंगे, हम इसको एन ए वी नाम देंगे। एन ए वी का मतलब होता है नेट एनुअल वैल्यू। तो ग्रॉस एनुअल वैल्यू में से अगर हम म्युनिसिपल टैक्स पेड को माइनस कर देंगे तो हमें एन ए वी मिलेगा। फिर एन ए वी में से हमको डिडक्शंस माइनस करने हैं अंडर सेक्शन ट्वेंटी फोर। अभी इसमें ना हमने दो डिडक्शन पढ़े थे, पहला वाला स्टैंडर्ड डिडक्शन है और दूसरा वाला इंटरेस्ट ऑन बोरोड फंड्स है। तो कैसे करना है, स्टैंडर्ड डिडक्शन का रूल है थर्टी परसेंट ऑफ एन ए वी। जो आपका एन ए वी दिख रहा है यहाँ पे टू लैख सेवेंटी थाउजेंड, इस एन ए वी टू लैख सेवेंटी थाउजेंड का आपको थर्टी परसेंट कैलकुलेट करना है, थ्री जीरो थर्टी परसेंट, तो दैट कम्स टू एटी वन थाउजेंड। तो इसको हम लोग ब्रैकेट में लिख देंगे बिकॉज गलती से माइनस के जगह पे प्लस हो गया तो प्रॉब्लम हो जाएगा, इसीलिए हमको इसको माइनस करना है एटी वन थाउजेंड। नेक्स्ट है आपका इंटरेस्ट ऑन बोरोड फंड्स, जो आपके क्वेश्चन में इंटरेस्ट ऑन लोन दिया था थर्टी फाइव थाउजेंड, वो भी हमने यहाँ पे लिख लिया है। तो अभी हमको टू लैख सेवेंटी थाउजेंड में से एटी वन थाउजेंड और, अ, थर्टी फाइव थाउजेंड को माइनस करना है। Then we will be getting the answer one lakh fifty four thousand, that is your income from L O P. तो ये हमको हाउस नंबर वन जो है एल ओ पी ये हो चुका है। अभी हम लोग हाउस नंबर टू को सॉल्व करेंगे और हाउस नंबर टू में आपको एक चीज़ हमेशा याद रखनी है कि हाउस नंबर टू जो है या फिर एस ओ पी जो भी रहेगा वन या टू कोई भी हो सकता है, तो उसमें आपको सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट का डिडक्शन या लिमिट का डिडक्शन में ध्यान रखना है। तो G A V oblique N A V nil है, less deduction under section twenty four, interest on borrowed funds. देखो इसमें मैंने आपके साथ अभी रूल शेयर किया था फर्स्ट अप्रैल नाइनटीन नाइन्टी नाइन, ये ईयर आपको याद रखना है। इसके पहले अगर हमने लोन लिया तो थर्टी थाउजेंड का डिडक्शन मिलेगा और इसके बाद अगर हमने लोन लिया तो दो लाख का डिडक्शन मिलेगा मैक्सिमम, ठीक है। हमारे क्वेश्चन में देखो कौन सा डेट था, हमारे क्वेश्चन में था टू थाउजेंड, ठीक है, टू थाउजेंड का डेट था, तो नाइन्टी नाइन के बाद है तो मैक्सिमम डिडक्शन दो लाख मिलेगा, लेकिन क्वेश्चन में थर्टी एट ही थाउजेंड है, तो विच एवर इज लेस का कंसेप्ट हम थर्टी एट थाउजेंड ही डिडक्शन लेंगे। तो आपको जीरो में से थर्टी एट थाउजेंड माइनस करेंगे तो आंसर मिल जाएगा thirty eight thousand negative, that is your income from S O P. Income from S O P मिलने के बाद हमको क्या करना है, हमने क्या सीखा था, हाउस प्रॉपर्टी ढूंढना है। कैसे ढूंढेंगे हम, एल ओ पी में से एस ओ पी को माइनस करेंगे। लेट आउट प्रॉपर्टी का आंसर एक बार दिखा देता हूँ आपको। देखो यहाँ पे हम चेक कर सकते हैं, हमारे पास आंसर है one lakh fifty four thousand, right, और एस ओ पी का आंसर है वन लाख फिफ्टी फोर और यहाँ पे थर्टी एट। तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ वन लाख फिफ्टी फोर हमारा एल ओ पी का आंसर और एस ओ पी का आंसर है हमारा थर्टी एट थाउजेंड। जब आप इसको माइनस करोगे तब आपको आंसर मिलेगा one lakh sixteen thousand, that is your income from house property. तो Income From House Property में पहले हमको एल ओ पी सॉल्व करना है, फिर एस ओ पी सॉल्व करना है, फिर आपस में एक दूसरे को माइनस कर देना है, and then we will be getting the final answer, that is income from house property. अभी एक इंटरेस्ट ऑन एनएससी का पॉइंट है, तो वो हमारा इनकम फ्रॉम अदर सोर्सेज के हेडिंग में आएगा, income from other sources, interest on NSC. और ये आपको ध्यान रखना है, ये एटी सी के पॉइंट में भी आता है। तो वो वन लाख है। अभी हमको क्या करना है, इन दोनों को ऐड कर देना है, मतलब हाउस प्रॉपर्टी और अदर सोर्सेज दोनों को जब हम ऐड करेंगे तब हमें जो आंसर मिलेगा that will be gross total income. इसको हम शॉर्ट में जीटीआई नाम से भी पहचानते हैं। तो GTI is what, gross total income, that is two lakh sixteen thousand. तो ग्रॉस टोटल इनकम मिला two lakh sixteen thousand, less deduction under chapter six से। आ, पहला डिडक्शन हमारा इंटरेस्ट ऑन एनएससी एक लाख दिया है, पूरा लिख दिया, और एट्टी यू डिसेबिलिटी फिफ्टी फाइव परसेंट disabled था वो, ठीक है। तो मैंने आपको रूल क्या बताया था, अगर अस्सी परसेंट से ज़्यादा डिसेबल्ड रहेगा तो आपको अमाउंट याद रखना है एक लाख पच्चीस हज़ार, राइट। और अगर अस्सी परसेंट से कम डिसेबल्ड रहेगा तो आपको अमाउंट याद रखना है सेवेंटी फाइव थाउजेंड। लेकिन और एक रूल है, चालीस परसेंट से नीचे डिसेबल्ड अगर रहा तो उसको कोई भी डिडक्शन नहीं मिलता है। तो this is also the point. तो सेवेंटी फाइव थाउजेंड भी आपने यहाँ पे सीधा लिख दिया। अब आपको करना क्या है, इस टू लाख सिक्सटीन थाउजेंड में से ये वन लाख और ये सेवेंटी फाइव थाउजेंड जब आप माइनस करेंगे तब आपको ये आंसर मिलेगा फोर्टी वन थाउजेंड का, that is your net taxable income which is called as N T I, net taxable income, जिसको हम एन टी आई के नाम से जानते हैं। ये था हमारा क्वेश्चन जो एग्जाम के पेपर में लास्ट ईयर पूछा गया था, एटी के टी के पेपर में आया था और दस मार्क्स का क्वेश्चन था। काफ़ी ईजी क्वेश्चन है, तो आप इसी तरीके से फॉर्मेट को प्रैक्टिस करें। आ, ये था हाउस प्रॉपर्टी का क्वेश्चन। ऐसे हम हाउस प्रॉपर्टी का क्वेश्चन और सॉल्व करेंगे एंड then फिर हम कंबाइंड क्वेश्चन जो पेपर में पूछे जाता है, जैसे सैलरी टॉपिक के साथ हाउस प्रॉपर्टी टॉपिक भी पूछा जाता है, वो भी आपको वीडियो आने वाले टाइम में मिल जाएगा। तो अगर मेरा ये इनिशिएटिव आपको अच्छा लग रहा है तो वीडियो को आप शेयर करें, लाइक करें, कमेंट्स करें। जितने आप कमेंट करेंगे यूट्यूब का एल्गोरिदम इसको प्रमोट करेगा आगे और सभी लेक्चर्स के वीडियोस काफ़ी सारे बच्चों को हेल्प हो पाएंगे। तो मैं मिलता हूँ आपको नेक्स्ट सेशन में। Thank you very much, bye bye, take care.